Amresh11 Tech चैनल में आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं फिर आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर के आया हूं। आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं, यहां पर डिस्प्ले में आप देख सकते हैं, यहां पर दो एयर कंडीशनर के अलग-अलग इमेज हैं। ये दो एयर कंडीशनर हैं, सेम नहीं है और दोनों के फॉल्ट अलग-अलग हैं। इस तरह का फॉल्ट कैसे आता है, क्यों आता है, दोनों अलग-अलग फॉल्ट हैं, ये ध्यान में रखना है। फॉल्ट तो आप समझ ही रहे होंगे, अगर टेक्नीशियन हो तो समझ रहे होंगे, नए लोग हैं तो भी इसको समझिए अच्छी तरह से कि इसमें क्या फॉल्ट है। दोनों में अलग-अलग फॉल्ट है। आज कंप्लीट इसको लेकर के मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए। कुछ हमारे दोस्त कहते हैं कि दो मिनट का वीडियो आप लंबा खींच करके आठ मिनट दस मिनट ले जाते हैं। तो भाई सुन लीजिए कि मैं उन लोगों को अच्छी तरह से मैं बताता हूं जो लोग मुझ पर भरोसा करते हैं, जो लोग नए हैं इस फील्ड में, मैं उन लोगों को बताता हूं कि किस तरह से काम किया जाता है और कौन सा फॉल्ट किस तरह से फाइंड किया जाता है और उसे कैसे फिक्स किया जाता है। इसलिए अभी अब मैं आपको जल्दी जल्दी बता दूं एक मिनट में, जो टेक्नीशियन है उनको तो समझ में आ जाएगा, लेकिन जो लोग नए हैं उनको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा कि इसे कैसे फिक्स करना है और ये इसमें क्या फॉल्ट है। तो नंबर वन यहाँ पर है, मैं उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक Amresh11 Tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं। तो फॉल्ट की बात करते हैं। सबसे पहला, एक एयर कंडीशनर के आउटडोर में दोनों पाइप में आइस जमा हुआ है, Suction line और Discharge Line दोनों पर आइस जमा हुआ है। दूसरा जो इमेज है, जो दूसरा एयर कंडीशनर है, उसमें क्या है, सिर्फ Suction line में आइस आया हुआ है और Discharge Line में आइस बिल्कुल भी नहीं है। और इसे देखिए, एक में Suction line में आइस आया है, एक में नहीं आया है आइस। आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं कि इसमें यही प्रॉब्लम है और ये कर दिया जाए तो फिक्स हो जाएगा प्रॉब्लम। तो सबसे पहला जो एयर कंडीशनर है जिसमें दोनों पाइप में आइस आया है, इसे बारी बारी से कैसे चेक किया जाए। इसके भी कई फॉल्ट हो सकते हैं। जो दोनों लाइन पे आइस आ रहा है इसके अलग-अलग फॉल्ट हो सकते हैं, एक साथ में तीन चार फॉल्ट हो सकते हैं। यानी कि हो सकता है कि उसका fan motor, outdoor fan motor, indoor cooling coil या फिर फैन मोटर, ब्लोअर मोटर, अलग-अलग फॉल्ट हो सकते हैं। तो इसे कैसे पहचानना है अगर दोनों लाइन पर आइस आ रहा है। अगर एक लाइन पर आइस आ रहा है जैसे Suction line पे या फिर Discharge Line पे, तो उसके अलग फॉल्ट होंगे।
अगर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों लाइन पे ice Aa Raha Hai तो इसके क्या फॉल्ट हैं। एक तो Suction Line Aur Discharge Line दोनों पे ice Aa Raha Hai, तो सबसे पहले आपको इंडोर में चेक करना है, इंडोर का ब्लोअर मोटर चल रहा है कि नहीं। अगर चल रहा है तो कितनी स्पीड से चल रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि स्पीड बहुत कम हो गया है, उसका कैपेसिटर बिल्कुल वीक हो गया है और स्पीड कम हो गया है, उसे चेक करें। उसके बाद आपको फ़िल्टर चेक करना है कि फ़िल्टर ब्लॉक तो नहीं है, पूरा ब्लॉक होगा फ़िल्टर तो भी ये प्रॉब्लम आएगा। पूरा फ़िल्टर साफ़ करिए, कूलिंग coil देखिए ब्लॉक तो नहीं है, अगर पूरा ब्लॉक होगा तो भी ये फॉल्ट आएगा। ये आपको इंडोर चेक करना है पूरा कि अच्छी तरह से वर्क कर रहा है कि नहीं। इसमें गैस का प्रॉब्लम नहीं है, पहले मैं क्लियर कर दूं कि इसमें refrigerant का प्रॉब्लम नहीं है। इंडोर को हमने फाइनल कर दिया, इंडोर अच्छे से चल रहा है। उसके बाद आउटडोर में आना है, आउटडोर का फ़ैन मोटर चेक करना है कितनी स्पीड से चल रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि बिल्कुल बंद पड़ा हो और नहीं चल रहा है। आउटडोर का फ़ैन मोटर चेक करना है। उसके बाद आउटडोर का condenser coil चेक करना है। कंप्रेसर इसका, कंप्रेसर इसका थोड़ा पंपिंग भी लूज हो सकता है, लेकिन पंपिंग तो Suction Line Aur Discharge Line लगा करके दोनों गेज लगाएंगे, हाई प्रेशर गेज और लो प्रेशर गेज। वैसे तो इसमें पंपिंग का प्रॉब्लम नहीं है, पंपिंग का प्रॉब्लम होता तो दोनों लाइन पे ice नहीं आता, दोनों लाइन पे आ रहा है मतलब या तो आउटडोर का फ़ैन मोटर नहीं चल रहा है, नहीं चल रहा है, या फिर चल भी रहा है बहुत स्लो चल रहा है। आउटडोर का फ़ैन मोटर देखेंगे, इंडोर का ब्लोअर मोटर और कूलिंग coil और उसका फ़िल्टर, एयर फिल्टर जो होता है उसे चेक करेंगे। बस इतना सा ही फॉल्ट होता है, बहुत ज़्यादा और कुछ फॉल्ट नहीं होता है इसमें, बस इतना सा फॉल्ट है। उसमें, उसमें जो भी अगर गंदा है तो उसे साफ़ करिए और आउटडोर को इंडोर को दोनों को अच्छी तरह से उसका सर्विस करिए। और कूलिंग, कूलिंग coil में के ऊपर जो एयर फिल्टर लगे हुए हैं, एयर फिल्टर को साफ़ करिए, ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। ज़्यादातर प्रॉब्लम ये कब आता है, जब इंडोर का ब्लोअर मोटर या तो स्लो चल रहा होता है या तो नहीं चल रहा होता है। आउटडोर का fan motor, condenser fan motor या तो चल रहा होता, चल नहीं रहा होता है, या फिर चल भी रहा होता है तो बहुत स्लो चल रहा होता है। इतने, इतने सारे फॉल्ट होते हैं इसमें। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं जो दूसरा हमारे एयर कंडीशनर है उसमें क्या फॉल्ट होते हैं। तो उसमें देखिए आउटडोर में अगर Discharge Line पे सिर्फ Discharge Line पे ice Aa Raha Hai या फिर Suction Line पे सिर्फ ice Aa Raha Hai, तो इसके क्या फॉल्ट हैं, इसे कंप्लीट सीखिए। कंप्लीट मैं बता रहा हूँ, अपने पूरे माइंड पे बैठा लीजिए कि जो फॉल्ट मैं बता रहा हूँ उसे आप फाइंड करेंगे, उसे ढूंढेंगे, उसे फिक्स करेंगे तो इस तरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा। इसमें क्या होता है कि अगर डिस-, सिर्फ Discharge Line पे ice Aa Raha Hai तो सिर्फ Discharge Line पे या तो ice Aa Raha Hai या तो बहुत ज़्यादा चिल्ड हो रहा है, तो समझ लीजिए कि उसमें refrigerant कम है।
Refrigerant कम है। अगर बहुत ज़्यादा चिल्ड हो रहा है या फिर आइस जम रहा है तो उसमें refrigerant कम होता है। लेकिन सक्शन लाइन पे इतना ज़्यादा आइस आ रहा है तो समझ जाइए कि इसमें refrigerant का प्रॉब्लम नहीं है, refrigerant है इसमें। लेकिन और क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं? Refrigerant तो है इसमें, लेकिन इसका भी इंडोर का जो फ़िल्टर है उसे चेक करना है। इंडोर का फ़िल्टर, इंडोर का कूलिंग coil और इंडोर का ब्लोअर मोटर चेक करना है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ब्लोअर मोटर बिल्कुल नहीं चल रहा है। अगर ब्लोअर मोटर नहीं चल रहा होगा तो ये प्रॉब्लम कंप्लीट हंड्रेड परसेंट ये प्रॉब्लम आता है कि अगर इंडोर का मोटर नहीं चलता है या फिर बहुत स्लो चलता है या फिर उसका बैरिंग टूट गया है, बैरिंग ख़राब हो गया है, धीरे धीरे करके चल रहा है, या फिर कूलिंग coil पूरा ब्लॉक है, हवा बिल्कुल भी नहीं, ना तो खींच रहा, खींच के फेंकेगा कैसे। जाहिर सी बात है कि अगर कूलिंग coil ब्लॉक होगा या फिर एयर फिल्टर ब्लॉक होगा तो हवा ना तो खींच पाएगा ना तो फेंक पाएगा। तो इस तरह का प्रॉब्लम फेस करने को मिलेगा। और इसके साथ में अगर आप कुल इंडोर आप चेक कर लेते हैं, इंडोर का फ़िल्टर साफ़ है, इंडोर का ब्लोअर मोटर चल रहा है, तो आपको देखना है कि उसमें क्या आउटडोर का फ़ैन मोटर, आउटडोर का फ़ैन मोटर आपको चेक करना है कि आउटडोर का फ़ैन मोटर चल रहा है कि नहीं। आउटडोर का फ़ैन मोटर आपने चेक कर लिया, उसके बाद ये आप ना इसको डिफ्रास्ट करना है। पहले आइस को सबसे पहले डिफ्रास्ट करना है आपको। आइस जब पिघल जाए उसके बाद एयर कंडीशनर को स्टार्ट करना है और उसका हाई प्रेशर गेज और लो प्रेशर गेज दोनों लगा करके, दोनों वाल में लगा करके उसे चेक करना है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इसका पंपिंग डाउन है। पंपिंग अगर डाउन होगा तो भी इस तरह का प्रॉब्लम होता है। कुछ हमारे दोस्त क्वेश्चन करते हैं कि अगर उसमें Discharge Line में वाल नहीं दिया है तो कैसे हम चेक करेंगे हाई प्रेशर और लो प्रेशर गेज लगा करके। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हाई प्रेशर गेज आप नहीं लगा सकते। तो यहाँ पर इसके लिए ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ कि अगर Discharge Line में वाल नहीं लगा है तो आप इसका कैसे आप चेक कर सकते हैं कि पंपिंग हमारा डाउन है। हाई प्रेशर गेज कैसे चेक कर सकते हैं या फिर हाई प्रेशर गेज और लो प्रेशर गेज दोनों कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे फाइंड कर सकते हैं कि कंप्रेसर का पंपिंग डाउन है। इस पर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से क्लिक करके उस वीडियो को आप देख सकते हैं, सीख सकते हैं कि किस तरह से फाइंड किया जाता है। लेकिन इस वीडियो में बस इतना ही था। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन रह जाता है, कुछ समझ में ना आया हो तो बेझिझक आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर जल्द से जल्द देने के लिए तैयार हूँ। हमेशा मैं तैयार हूँ, जल्द से जल्द आपका रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। तो ये छोटा सा वीडियो था, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। लास्ट में फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक Amresh11 Tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं।